दोस्तों, अगर मैं आपसे कहूं कि TikTok प्ले स्टोर से डिलीट नहीं हुआ है तो क्या आप मानोगे? मुझे मालूम है कि आप नहीं मानोगे क्योंकि गवर्नमेंट ने परमानेंटली इसे बैन कर दिया है, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है। TikTok अभी भी प्ले स्टोर पर अवेलेबल है। आपको मैं एक बार प्रूफ दिखाता हूँ, आप देख लीजिएगा। आज की मैं सबसे पहले आपको यहाँ पर डेट यहाँ पर सर्च करके बता देता हूँ कि आपको पता चल जाए यहाँ पर डेट है। और यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर मैं कोई भी प्रकार की वीपीएन यूज़ नहीं कर रहा हूँ। यहाँ पर मैं सेटिंग में आ जाता हूँ, यहाँ पर आप एक बार देख लीजिए, ये वीपीएन ऐप है। यहाँ पर मैं कोई भी वीपीएन यूज़ नहीं कर रहा, यहाँ पर ये ऑफ है। इसको अगर आप बोलो तो ये भी मैं फॉरवर्ड कर देता हूँ, इसको ये डिसमिस कर दिया मैंने। यहाँ पर मैं किसी भी प्रकार की वीपीएन यूज़ नहीं कर रहा हूँ। अब यहाँ पर आप देख सकते हो, जब मैं इस बीड यहाँ पर मैं अपने प्ले स्टोर को ओपन करता हूँ तो सिंपली आपको यहाँ पर TikTok यहाँ पर दिख रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर TikTok दिख रहा है। और मैं अगर इसे डाउनलोड करूँ तो ये डाउनलोड भी हो जाएगा। आप देख लीजिएगा, ध्यान से देखिए, यहाँ पर ये डाउनलोड वेटिंग फॉर डाउनलोड बता रहा है। यहाँ पर ये डाउनलोड भी स्टार्ट अभी हो जाएगा। एक बार मैं बैक कर देता हूँ, वापस से यहाँ पर आपको बता देता हूँ, ये प्ले स्टोर पर अवेलेबल है अभी भी, मैं कह रहा हूँ। यहाँ पर देख लीजिए, मैं क्रोम पर अगर आप एक बार जाएंगे, यहाँ पर TikTok सर्च करेंगे तो यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ पर TikTok यहाँ पर आ रहा है। आप एक बार इस पर टैप करेंगे तो यहाँ पर ये TikTok एप्लीकेशन यहाँ पर ओपन हो जाती है और प्ले स्टोर से ही ओपन हो रही है। अगर एक बार इसमें मैं इसे डाउनलोड करूँ तो यहाँ पर ये डाउनलोड भी स्टार्ट कर देता है। यहाँ पर अभी पता नहीं क्यों, बट ये डाउनलोड स्टार्ट हो जाता है। इसको ये देखिएगा, यहाँ पर ये डाउनलोड भी स्टार्ट हो गई, ये एप्लीकेशन डाउनलोड भी होने लगी है। साथ ही साथ यहाँ पर मैं आपको एक बात बताऊँ, प्ले स्टोर में सजेशन में भी ये वीडियो यहाँ, ये TikTok ऐप यहाँ पर दिखा रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो, इसमें सिर्फ सर्चिंग से गायब हुआ है ये ऐप। यहाँ पर देख सकते हो, जैसे मैं यहाँ पर TikTok सर्च करूँगा तो ये एप्लीकेशन यहाँ पर अवेलेबल नहीं होगी, यहाँ पर नहीं दिखा रहा है, बट ये प्ले स्टोर पर अवेलेबल है। ये सिर्फ सर्चिंग में नहीं आ रही है क्योंकि मुझे यहाँ पर देख लीजिए, अगर मैं यहाँ पर सर्च करूँ रोपोसो, जैसे ही मैं यहाँ पर रोपोसो करता हूँ तो यहाँ पर नीचे आऊँगा तो यहाँ पर आप इसके सजेशन में यहाँ पर देख लीजिएगा। यहाँ पर मैं स्वाइप अप करते जा रहा हूँ, करते जा रहा हूँ। यहाँ पर थोड़ा देर तक आप यहाँ पर देखिएगा, ये देखिए यहाँ पर TikTok लाइट आ गया है, जो कि यहाँ पर अनइंस्टॉल सॉरी बैन हो चुका है। यहाँ पर आप इसे भी अगर इंस्टॉल करोगे तो ये इजीली डाउनलोड यहाँ से हो जाएगा। यहाँ पर देख लीजिएगा, ये डाउनलोड स्टार्ट होना चालू हो गया। यहाँ पर इतना सारा ये डाउनलोड भी हो गया है। मैं इसको डाउनलोड नहीं करूँगा, कचरा नहीं रखना मुझे मोबाइल में। और यहाँ पर आप देख सकते हो, आप यहाँ पर थोड़ा और स्वाइप करोगे तो यहाँ पर अभी आपको ये TikTok लाइट मिला था, बट आगे जाकर आप यहाँ पर जाएंगे, आप स्वाइप अप करते जाएंगे, करते जाएंगे, स्वाइप स्वाइप, इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको TikTok एप्लीकेशन भी यहाँ पर देखने को मिल रही है। मतलब कि अभी तक गूगल ने परमानेंटली इसको डिलीट नहीं किया है और यहाँ पर ये ऑप्शन भी नहीं दिया कि ये एप्लीकेशन आपके कंट्री में अवेलेबल नहीं है, क्योंकि ऐसा होता है कि अगर आपके कंट्री में कोई एप्लीकेशन बैन हो जाती तो वहाँ पर लिखा आता है this application is not available in your country, but यहाँ पर इन्होंने TikTok को डिलीट नहीं किया है। पहले भी ऐसा ही किया था, रेटिंग डाउन कर दी थी तो उन्होंने इंक्रीज़ कर दी थी। अब पता नहीं क्यों गूगल ने यहाँ पर, पर गवर्नमेंट ने भी बैन कर दिया, तब भी यहाँ से TikTok को हटाया गया नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हो ईजिली यहाँ से कोई भी इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकता है। अब मुझे पता नहीं ये क्यों हो रहा है, कैसे, बट यहाँ पर अभी मैं आप मेरा काम था आपको बताना। यहाँ पर आप देख देख सकते हो यहाँ पर अभी भी ये एप्लीकेशन अवेलेबल है। यहाँ पर मैं कोई भी प्रकार की वीपीएन यूज़ नहीं कर रहा हूँ, आप यहाँ देख सकते हो। अगर आपको विश्वास ना हो, आपको यहाँ पर ऐसे ढूंढने में नहीं मिल रहा है, तो आप इजीली आ सकते हो गूगल पर। यहाँ पर आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद यहाँ पर आप देख लीजिएगा, मैंने सारे डिलीट कर दिए। इसके बाद यहाँ पर मैं सर्च करूँगा TikTok, तो आप देख सकते हो ईजीली TikTok प्ले स्टोर पर अवेलेबल है। यहाँ पर सॉरी मैंने गलत लिख दिया, TikTok. जब मैं यहाँ पर TikTok टाइप करता हूँ और यहाँ पर सर्च करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो लर्न मोर पर जैसे ही मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर इजीली यहाँ पर TikTok प्ले स्टोर में ओपन हो जाता है। अब ये ऐसा क्यों हो रहा है ये मुझे नहीं पता, बट पता नहीं, लेकिन यहाँ पर प्ले स्टोर ने TikTok को नहीं हटाया है। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, प्रेस कर दीजिए Bell Icon को, जिससे आगे भी हम आपको अपडेट्स देते रहें। मिलते हैं अगली video में। जय हिंद, जय भारत।